वेलकम टू मैं चानल, आज के वीडियो में मैं ही आप लोगों को बताने वाली हूँ, छेरे के उपर अग्निस कास को लेमिशस को रेडिूस करके आपका स्कीन को क्लीन, क्लियर, फ्लॉलेस करने का सिंपल गरेली जरीका बताने वाली हूँ, तो चलिए वीडियो को देखते है अगर आपका स्कीन ड्राइ है, तो आप इसमें दहिया मिलकम बताने वाली हूँ, तो इसके लिए आपको लेना चाहिए एक चमच औरेंज पील पॉडर, और एक चमच कूलिंग पॉडर, इसको वाइट मुलतानी मिट्टी भी बोल सकते हैं, ये दो चीज को आच्छे सा मिक इसके इसमें सिम्फल वाटर July कीजिए, अगर आपका स्कीन ड़्ाय है, तो आप इसमें दही मिलक़ भी ऐड़ कर सकते हैं, ये पैक जो है, उसके wiping बना देता है, ये आपका स्कीन को वाइटनिग बना देता है, और सिसे आपका स्कीन कांपलेक्शेंум बीडी वाइटनिं दूर होता है इसको अप्ले करके इसकेसा करने के पहले पेस के लिएक सोगोड़े करने के पहले क्रिए बैस को फेसी अडेक्राइब घृट करना है इसमें ऑरेंज फील पोडरEr ये अपना इसमें Kara व्राइटनिंग। ब्राइटनिंग बनाने के साथी साथ चेहरे के उपपर आकनी कौशधेस बैक्टीरा को दूर करके स्कीन को इवनन ओट कर देता है, यह पाक आक को इस तरह चेहरे के उप़र अपले करना है अपले करके 5-10 मिनित तक चोड दीजिए, 10 मिनित के बाद आपका स्कीन को नॉर्मल पाने से वाश कीजिए ऐसे करने से आपका स्कीन कॉंफलेक्शन इंप्रू होगा, आपका स्कीन टोन भी बढ़ता है इसको हर दिन कीजिए, आपको visible different 100% दिखेगा यह 100% natural और effective DIY remedy है, इसे कोई भी side effect नहीं है, नुकसान नहीं है 100% safe effect 2 नुसका है, तो जरूर इसको प्राई कीजिए प्रेली सब्सक्रेब में चानल, Honey's Beauty and Health और side effect bell icon को आप प्रेस करने से, मेरी सार लेटेस वीडियो सब्डेट्स आपको जल्दी से मिल जाती है तो इसके लिए bell symbol को जरूर क्लिक कीजिए